नियुक्ति पत्र पाने वाले युवाओं को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी बड़ी जिम्मेदारी सरकारी कल्याणकारी योजनाओं को जन जन तक पहुचाना है सरकारी सेवा में आने के बाद आपको भी ऐसी ही नियत से नेक नियत से ऐसे ही समर्पण भाव से ऐसी ही निष्ठा से अपने आपको जनता जनारदन की सेवा के लिए खपाना ही है साथियों आज के बदलते हुए भारत में आप सभी एक इंफ्रास्ट्रक्चर कांती के भी साक्षी बन रहे हैं आधुनिक एक्सप्रेस वे हो आधुनिक रेल्वे स्टेशन हो एरपोर्ट्स हो वाटर वे हो आज देश इन पर लाखो करोड रुपिये खर्च कर रहा है